Email Application, Microsoft Outlook, Objectives Module 6 के इस हिसे में आप सिखेंगे कि Email Application क्या होती है और इसे कैसे Open और Close किया जाता है Email Account Configuration कैसे की जाती है, Email कैसे Receive करते हैं और कैसे Read की जाती है Introduction जैसे आम खत होता है, वैसे ही Electronic Mail या Email एक ऐसा तरीका है जिससे हम Internet को इस्तमाल करते हुए कोई Message, कोई Picture या कोई Information भेज सकते हैं और जिस Application को Use करते हुए Email Send की जाती है, उसे Email Application कहते हैं जैसे Microsoft Outlook, Incredi Mail या Windows Live Mail वगेरा हम Microsoft Outlook 2010 को इस्तमाल करना सीखेंगे, जो MS Office 2010 में से Install होता है हो सकता है कि आपका Email Send करने का प्रोग्राम इससे थोड़ा फर्क हो, यानि Buttons थोड़े आगे पीछे हों, लेकिन काम करने का तरीका तक्रीबन एक जैसा ही होगा हम Basic Idea लेंगे कि कैसे किसी प्रोग्राम को यूज करते हुए, Email को Send, Open और Receive किया जाता है इसके लावा हम Email की Basic Settings वगेरा करना भी सीखेंगे Microsoft Outlook 2010 Microsoft Outlook को आप दो तरीकों से Open कर सकते हैं पहले तरीके में आप Desktop पर Microsoft Outlook के आइकॉन को Double Click करके Open कर सकते हैं या फिर Start Menu पर क्लिक करें अब All Programs में जाएं, यहां से Microsoft Office पर क्लिक करें और अब Microsoft Outlook 2010 के आइकॉन पर क्लिक करें अगर आप Microsoft Outlook को पहली दफा इस्तमाल कर रहे हैं तो आपके सामने Microsoft Outlook 2010 स्टार्ट अप का Dialog Box आ जाएगा जैसा कि आप देख रहे हैं हम यहां से Next के बटन को प्रेस करते हैं बटन प्रेस करते ही Account Configuration का Dialog Box आ गया है हम फिलहाल No को सिलेक्ट करके Next के बटन को प्रेस कर रहे हैं अब हमारे सामने Cancel Configuration की स्क्रीन है हम फिलहाल Continue With No E-Mail Support के बटन को टिक करते हैं और Finish के बटन को प्रेस कर देते हैं अब आपके सामने Microsoft Outlook 2010 की application open हो गई है Microsoft Outlook Layout इस section में हम आपको Microsoft Outlook 2010 के Layout के बारे में बताते हैं Outlook 2010 का Layout भी MS Word 2010 के Layout से मिलता जुलता है जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे उपर Title Bar है और उसके बाईं तरफ Quick Access Tool Bar है Title Bar के नीचे Ribbon Tabs हैं जैसा के Home, Send, Receive, Folder और View वगईरा हम उनमें से हर एक पर क्लिक करके नीचे उनके Ribbons को देख सकते हैं और मुख्तलिफ फीचर्स को इस्तमाल कर सकते हैं Ribbons के नीचे बाईं तरफ Navigation Pan है जिसमें मुख्तलिफ folders और directories दी गई हैं मसलन, Inbox, Graphs, Sent items वगईरा जिनकी तफसील हम आगे चल कर देखेंगे अब Navigation Pan के साथ दाईं तरफ इस हिस्से को Content Area कहते हैं यहाँ पर E-Mails की डीटेल देखी जा सकती है जैसे के Sender कौन है, Message का Subject क्या है और किस तारीख को Receive या Sent की गई है Content Area के साथ ही दाईं तरफ Reading Pan है Content Area से जिस E-Mail को Select करें इस E-Mail के अंदर जो Message टाइप होता है वो यहाँ Display हो जाता है जैसा के आप देख रहे हैं Reading Pan के साथ दाईं तरफ आखिर में इस हिस्से को To Do बार कहते हैं इस हिस्से में आप देख रहे हैं कि एक Calendar दिया गया है हम इस Calendar में से किसी भी तारीख पर क्लिक करते हैं तो एक नई Window हमारे सामने आ जाती है यहाँ से हम अपने आइंदा आने वाली तारीखों में मतवक्का कामों की तफसील लिख कर Save कर सकते हैं Email Account Configuration अब हम Microsoft Outlook 2010 को इस्तमाल करने के लिए अपने email account को configure करना सीखते हैं इसके लिए किसी भी email provider site पर एक valid email account होना लाजमी है सबसे पहले हम File menu से Account Settings पर क्लिक करते हैं क्लिक करते ही हमारे सामने एक दफ़ा फिर Account Settings की Option आ गई है हम इस पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक नई window open हो गई है जिसके title bar में Account Settings लिखा हुआ है और चूँके अभी तक हमने Outlook में अपना कोई email account एड नहीं किया इसलिए नीचे यहां इस area में कोई भी email account नजर नहीं आ रहा हम इस application में अपने email account को एड करते हैं इसके लिए हम यहां new के बटन पर क्लिक करते हैं क्लिक करने से add new account का dialogue box खुल गया है यहां से हम आखरी option यानी manually configuration को select करते हैं अब हम next को press करते हैं चूज सर्विस के नीचे internet email की option पहले से ही selected है हम एक दवा फिर से next पर क्लिक करते हैं इस screen पर आपको अपने email account के बारे में information देना होगी सबसे पहले user information के नीचे your name की field के सामने अपना नाम लिखें हम यहां VUCPL लिखते हैं अब इसके नीचे वाली field में आप अपना email address लिखें यहां हम VUCPL 2010 at the rate of gmail.com लिख रहे हैं इसके बाद server information में हम उस server के बारे में मालूमात देंगे जिस server के जरिये हमारी email send और receive होती है चूंके VUCPL का email gmail पर बना हुआ है इसलिए हम यहां gmail के server की settings का इंदराज करेंगे account type के सामने pop3 selected है हम इसमें कोई तबदीली नहीं करेंगे incoming mail server के सामने pop.gmail.com लिखते हैं अब हम outgoing mail server के सामने smtp.gmail.com लिखते हैं यहां यह बात आपको बताते चलें के हर email server की settings मुख्तलिफ होती हैं इसलिए जिस server पर आपने अपना email बनाया हुआ है आपने उसी server की settings यहां type करना है अगले मरहले में log on information देना है इसके लिए username के सामने हम अपनी email id यानी vucpl2010 at the rate of gmail.com लिखते हैं और नीचे वाली field में हम अपना password लिख रहे हैं लेकिन security reason की वज़ा से यह password लिखते हुए हमें नजर नहीं आता अगर आप चाहते हैं कि Microsoft Outlook इस password को याद रखे और आपको हर दफा password ना देना पड़े तो remember password को check कर दें दूसरी सूरत में इसको uncheck कर दें दाए तरफ से deliver new messages to के नीचे existing outlook data file को select करते हैं अब हम नीचे दिये गए more settings के button पर click करते हैं हमारे सामने internet email settings की एक और window आ गई है इसमें चार tabs दिये गए हैं हम इनमें से पहली tab में कोई तबदीली नहीं कर रहे दूसरी tab outgoing server की है हम इस पर click करते हैं और पहली line को enable कर देते हैं तीसरी tab connection की है इस पर click करके हमें अपने मुतलिका option को select करना है यहां पहली option पहले से ही selected है हम इसमें कोई तबदीली किये बगएर चौथी और आखरी option advanced पर click कर देते हैं हमें यहां Gmail server की settings के मुताबिक कुछ numbers enter करने है incoming server में हम 995 enter करते हैं इसके बाद नीचे दी गई इस line को tick कर देते हैं outgoing server के सामने 4, 6, 5 enter करके नीचे वाली option से SSL को select करते हैं अब हम ok का button press करते हैं हमारे सामने फिर वो ही add new account वाली window है अब हम दाएं तरफ दिये गए इस test account settings के button को press करते हैं आप देख रहे हैं कि outlook हमारी दी गई settings को test कर रहा है और यह देखें, account settings का test काम्याबी से मुकमल हो गया है हम यहां से close का button दबाते हैं और add new account के dialogue box में next का button press कर देते हैं outlook एक दफा फिर account setting को test करता है अब आखिर में हम इस finish के button को press करते हैं और यह देखें, outlook में हमारा email account वी यू cpl 2010 at the rate of gmail.com add हो गया है यहां से close के button को press कर देते हैं और यूं आपका email account configure हो गया है inbox हम navigation pan से inbox को select करके send receive के button को press करते हैं तो हमारे सामने outlook send receive progress की window आती है जो हमें बताती है कि outlook आपकी emails को server से download कर रहा है और यह देखें, हमारे content area में कुछ emails receive हो गई हैं send receive का button दबाने से new mails inbox में आ जाती हैं अब navigation pan से inbox के folder पर click करें आपके account में जिदनी भी mails हो आप content area से उस mail या message पर click करके read कर सकते हैं reading a message message read करने के लिए सबसे पहले inbox पर click करते हैं अब हमारे सामने हमारा mail box आ गया है अब हम जिस message को read करना चाहते हैं, उस पर click करते हैं अब selected message को reading pan से पढ़ सकते हैं अब हम email message को read या unread करना सीखते हैं इसके लिए पहले हम ये देखते हैं कि read और unread में क्या फर्क है जो messages हम पढ़ लेते हैं, वो read किये हुए messages कहलाते हैं और जो messages हमने नहीं पढ़े होते, वो unread messages कहलाते हैं हम किसी भी email program के messages को ये देख कर बता सकते हैं कि कौन से messages पढ़े जा चुके हैं और कौन से messages नहीं पढ़े गए इसका तरीका ये है कि जो messages bold नज़रा रहे होते हैं उनका मतलब ये है कि ये अभी पढ़ने हैं और जो पढ़ लिये होते हैं वो unbold form में नज़रा रहे हैं इसके इलावा हमें हर message के साथ एक लिफाफे का icon भी नज़रा रहा है जो लिफाफे open नज़रा रहे हैं उनका मतलब है कि ये message पढ़ा जा चुका है और जो लिफाफे बन नज़रा रहे हैं वो message अभी नहीं पढ़े गए अगर हम ये चाहते हैं कि पढ़े हुए messages पर unred का label लग जाए और जो messages पढ़े हुए नहीं हैं उन पर red का label लग जाए तो ऐसा भी हो सकता है इसका तरीका ये है कि जिस message पर red या unred का mark लगाना है पहले उससे select करते हैं फिर उस पर हम right click करते हैं मसलन हम इस message पर red का mark लगाने के लिए इस पर right click करते हैं जो sub menu open हुआ है इसमें से mark as red की option को select करते हैं अगर हम किसी folder पर red या unred का mark लगाएंगे तो इस folder के तमाम messages पर वो mark लग जाएगा मसलन हम इस वक्त इस folder पर right click करते हैं फिर menu में से हम mark as red की option पर click करते हैं अब जो message लिखा नजर आ रहा है उसका मतलब है कि इस folder के तमाम messages पर mark लग जाएगा क्या वाकई आप ऐसा चाहते हैं? हम ok के button पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि इस folder के तमाम messages पर red mark लग ग गया है यानि इन तमाम messages के साथ open envelope नजर आ रहे हैं Create a new message Email program का असल मकसद email लिखना और भेजना है लहाजा इस section में हम email message लिखने का तरीका सीखते हैं जिस तरह एक खत लिखा जाता है बिलकुल इसी तरह एक email message लिखा जाता है परक सिर्फ यह है कि खत कागस पर लिखा जाता है जबके email message कीबोर्ड की मदद से email program में लिखा जाता है आईए अब हम email message लिखने का तरीका सीखते हैं इसमें सबसे पहले हम home tab से new email पर click करते हैं हमारे सामने अब ये window नजर आ रही है ज्यादतर email program में इसी तरह की window open होती है जो के एक word processor से मिलती जुलती है इस window के दो parts है, header और body Body में हमने वो text लिखना है जो हम भेजना चाहते हैं और header में हमने address बताना है, जिसको हमने message भेजना है इसमें हम to के आगे वो email address टाइप करते हैं, जिसको हमने mail भेजनी है इसमें subject के section में message का उन्वान बताया जाता है इससे ये पता चलता है कि ये email किस topic के बारे में है मसलन हम ये subject टाइप करते हैं इसके बाद हम message window में वो message टाइप करते हैं, जो हमने भेजना है Message टाइप करने के बाद, हम send के button को click करते हैं, जिससे हमारा type किया हुआ पैगाम इस email address पर पहुंच जाएगा Responding to a message इस section में हम आपको ये बताते हैं, कि जब email messages को हम पढ़ लेते हैं, तो फिर उनका जवाब कैसे देते हैं? इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम इस email message को open करते हैं, जिसका जवाब भीजना है मसलन हम Outlook के inbox के folder में इस message पर click करते हैं अब हमें Home की tab में उपर यहां पर reply और reply all के icon नज़र आ रहे हैं इन दोनों में फरक ये है कि reply को click करने से हम सिर्फ एक sender को जवाब दे सकते हैं जबके reply all को click करने से एक से ज़्यादा sender को जवाब भेज सकते हैं और message उन सब को जाएगा जिनके email यहां आपको नज़र आ रहे हैं इस वक्त हम reply के icon पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि हमें ये window नज़र आ रही है हमने अपना जवाब इस window में type करना है हमने इस window में ये जवाब type कर लिया है इसके बाद हम send के button को click करते हैं लीजिये, हमने message के reply कर लिया है इसके बाद हम send items को click करते हैं जिसको देखने से हमें ये confirm हो गया है कि हमारा message जा चुका है जब हम अपने email messages का जवाब भेजते हैं तो हमारे पास ये option भी है कि हम original message को साथ भेजना चाहते हैं या नहीं आईए, अब हम ये सीखते हैं कि हम email program में किस तरह email message के साथ या उसके बगएर message का reply करते हैं इस वक्त आपके सामने outlook का program open है फर्स करें कि हम किसी email message का जवाब original message के बगएर भेजना चाहते हैं इसका तरीका ये है कि पहले हम file menu पर click करते हैं फिर उसमें options पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ tabs एक list की सूरत में हमें बाएं तरफ नज़र आ रहे हैं हम यहां से mail पर click करते हैं दाएं तरफ से settings बदल गई हैं स्क्रॉल पार को नीचे करके हम इस dialogue box के on replies and forward के section में when replying to a message की drop down list को open करते हैं अब जो option हमें नज़र आ रही हैं उनमें से do not include original message की option पर click करके हम इस email message का जवाब original message के बगएर भेज सकते हैं हम original message को attachment की form में भी भेज सकते हैं इसके लिए हम इस option पर click कर सकते हैं इसके इलावा हम इन options को select करके अपनी मर्जी की setting कर सकते हैं फिलहाल हम do not include message की option को select करते हैं और okay के button पर click करते हैं अब जैसे ही हमने इस message का जवाब दिया है आप देख रहे हैं कि इसमें हमें अपना original message नजर नहीं आ रहा है copy, cut and paste इस section में हम ये सीखेंगे कि अगर हमें email message का text किसी और जगा पर चाहिए हो तो क्या हमें इसे दुबारा लिखना पड़ेगा जी नहीं जनाब email programs हमें messages को copy करने की सहूलत भी मुहया करते हैं आएए पहले ये सीखते हैं कि copy और paste का क्या मतलब है किसी email message के text को copy और paste करने का मक्ज़द उसका duplicate बनाना होता है यानि selected text अपनी असल जगा पर भी रहे और नई जगा पर भी मौजूद हो email message को copy करके कहीं paste करने के लिए हमें कुछ steps पूरे करने होते हैं आएए इनने सीखते हैं पहला step ये है कि email message से अपनी ज़रूरत के text को select करें ये देखिए हमने email message की window से इस portion को select कर लिया है दूसरा step इस text को copy करना है इसके लिए पहले हम selected portion पर right click करते हैं फिर इसमें से copy की option पर click करते हैं इस message को एक और window में paste करने के लिए हम home tab से new email पर click करते हैं ताके एक और message window open हो जाए फिर message area में यहां right click करके paste की option पर click करते हैं जैसे ही हमने paste पर click किया आप देख रहे हैं कि इस message window में भी वही text नजर आ रहा है जिसे हमने अभी थोड़ी देर पहले copy किया था email message लिखते हुए हमें काफी editing करना पड़ती है हमें अपने email message में लिखे गए text में से कुछ text को अकसर एक message से दूसरे message में मुंतकिल करना होता है टेक्स्ट को इस तरह से एक message window से दूसरे message window में ले जाने के अमल को copy और paste कहते हैं आईए अब हम यह सीखते हैं कि एक email message को एक जगह से दूसरी जगह cut और paste कैसे करते हैं इसके लिए हम inbox से इस message को select करते हैं और फिर home tab से reply की option पर click करते हैं अब हम नीचे यहां से text को select कर रहे हैं इसके बाद selected text के उपर right click करके cut की option को click करते हैं इस option को select करने से selected text इस email message से गाइब हो गया है दरसल computer ने इस text को यहां से निकाल दिया है क्योंकि हम इसे कहीं और ले जाना चाहते हैं हमारा अगला step उस जगह का इंतखाब करना है जहां हम cut किये हुए text को paste करना चाहते हैं हम इसी email में यहां उपर click करते हैं इसके बाद हम इस जगह right click करके paste की option को select करते हैं यह देखिए जैसे ही हमने इस option पर click किया तो selected text इस जगह पर paste हो गया हमने एक ही message में एक जगह से दूसरी जगह cut और copy करना तो सीख लिया है लेकिन इसके इलावा किसी और program से भी data को अपने email message में copy कर सकते हैं ऐसा करने के लिए हम इसी cut and paste या copy paste के तरीके को दोहरा सकते हैं Auto signature signature वो matter होता है जो आपकी mail के last में आता है इसमें आप अपना address, phone number, अपना नाम या कोई भी information दे सकते हैं हम new email पर click करते हैं इसके बाद signature सेट करने के लिए message के tab से signature पर click करते हैं drop down menu से दोबारा signature पर click करते हैं चुँके अभी तक इसमें पहले से कोई signature सेट नहीं किये गए इसलिए ये window खाली है अब हम इसकी पहली tab के नीचे से new के button पर click करते हैं इस नई window में हमने signature का नाम देना है हम यहाँ cpl type कर रहे हैं और फिर ok का button दबाते हैं इसके बाद हम edit signature के नीचे इस box में अपने signature का text type करते हैं मसलन हम पहली line में cpl type करते हैं दूसरी line में virtual university of Pakistan type कर रहे हैं और तीसरी line में phone number यानी 042-111-880-880 type करते हैं अब इस text को mouse pointer से select करके अपनी मरजी से उपर दिये गए tools की मदद से formatting करते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं आखिर में हम नीचे दिये गए ok के button को press कर देते हैं यूँ आपका signature set हो गया अब हम इस signature को email message के end में insert करते हैं इसके लिए हम cursor को message के आखिर में लेकर जाते हैं अब दुबारा message की tab से signature पर click करते हैं आप देख सकते हैं कि अब इसमें cpl के नाम के signature मौजूद हैं हम इस पर click करते हैं तो ये देखें हमारा बनाया हुआ auto signature insert हो गया है proof reading हमने शुरू में आपको बताया था कि email message की window एक word processor की तरह काम करती है word processor का एक बहुत एहम feature spell check है जिसकी मदद से हम अपनी spelling mistakes को ठीक कर सकते हैं email messages में भी spell check का feature मौजूद है अगर हम अपने email message में typing के दोरान spellings की गलतियां कर लें तो spell checker की मदद से हम उनको असानी से ठीक कर सकते हैं आईए इसको सीखते हैं इस वक्त आपको email program की message window में एक message type किया हुआ नजर आ रहा है आप देख रहे हैं कि इन में कुछ अलफाज सुर्ख रंग से underline है इस सुर्ख line का मतलब यह है कि इन अलफाज की spelling गलत हैं आईए इनको ठीक करते हैं इसका तरीका यह है कि पहले हम review tab को क्लिक करते हैं फिर इसमें spelling and grammar की option पर क्लिक करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है इस dialogue box से हम spell check के feature को इस्तमाल करके अपनी गलितियों को ठीक कर सकते हैं जिसका तरीका हम आपको पहले ही Microsoft Word के lesson में बता चुके हैं attachment इस section में हम email message के साथ भेजी जाने वाली attachment को open करना सीखते हैं लेकिन ऐसा करने से पहले हम देखते हैं कि attachment क्या होती है attachment दरसल एक file होती है जो email message के साथ attach करके भेजी जाती है मसलन हम अपनी data file को email के जरिये भेजना चाहते हैं लेकिन उसके लिए हम ये चाहते हैं कि जिस तरह हमने type किया है और format किया है उसको वैसे ही भेजें एक तरीका तो ये है कि हम अपनी data file को email window में type करें लेकिन इसमें time बहुत लगेगा और formatting भी वैसे नहीं हो सकेगी जैसे आप जाते हैं एक और असान तरीका ये है कि हम उस file को email message के साथ attach करके भेज दें इससे file की formatting पर कोई effect नहीं पड़ेगा हम simple file के अलावा video graphics, audio वगेरा की files को भी attach करके भेज सकते हैं आईए अब देखते हैं कि किसी email message के साथ attached file को open कैसे करते हैं इसके लिए पहले हम email program को start करते हैं मसलन हम इस वक्त outlook के program को start करते हैं हमारे सामने inbox का folder open है इसमें जिन messages के साथ attachment लगी हुई है इसके साथ एक paper clip बना हुआ है यानि paper clip इस बात की निशान दही करता है कि इस message के साथ कोई file attach करके भेजी गई है अब हम एक attachment वाली email पर double click करते हैं आप देख रहे हैं कि एक email message एक नई window में open हो गया है इसमें subject की heading के नीचे attachment के साथ एक file name नजर आ रहा है अब इस file को open करने के लिए हम इस पर right click करते हैं फिर sub menu के मुख्तलिफ options में से हम open पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारी attach की हुई file अपने मतलूबा program में open हो गई है यानि जिस program की file attach होगी वो उसी program में open हो जाएगी अब हम इस file को close करते हैं और एक attachment को direct save करना सीखते हैं अब फिर हम attachment वाली file पर right click करते हैं जो menu नजर आ रहा है इसमें से save as की option पर click करते हैं अब हमें save attachment का dialogue box नजर आ रहा है हम यहां से इस file को save करने के लिए इस folder को select करते हैं इसके लावा file name के आगे ये नाम type करते हैं आखिर में हम save के button पर click करते हैं इस तरह से हमारी attachment एक folder में save हो गई है और हम इसको किसी भी वाक्त open कर सकते हैं जिस तरह हमने email message में attachment को open करना सीखा था इसी तरह ऐसा भी हो सकता है कि अपने email message के साथ कोई file attach करके भेज सकें हम किसी भी किसम की file attach कर सकते हैं मसलन, text file, picture, audio या video file आईए, अब हम ये सीखते हैं कि किसी email message के साथ file कैसे attach की जाती है पहले हम outlook में से new email message की window को open करते हैं इसके बाद हम message टैब में से attach file के icon पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है इसमें हम drive और folder को select करते हैं जहां वो file पड़ी हुई है, जिसको हमने attach करना है यहां से हम folder select करते हैं और फिर हम इस folder में से उस file पर click करते हैं इसके बाद insert के button को press करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारी selected file का नाम यहां नजर आ रहा है हम यहां से इस तरीके के मताबिक एक से ज्यादा files को भी attach कर सकते हैं अब हम इस email message और इसके साथ attach की हुई file को भेजने के लिए send के button पर click करते हैं जिससे यह email message file के साथ attach होकर चली जाएगी Search for a message जब email program में messages की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाए तो उन में किसी information को ढूनना बहुत मुश्किल और lengthy process है इसके लिए हमें तमाम messages को ढूनना और उनके contents को तफसील से पढ़ना पड़ता है लेकिन Microsoft Outlook के एक बहुत कारामद feature Search को इस्तमाल करके हम email messages में मुख्तलिफ किसम की searches को बहुत असानी से कर सकते हैं आएए इस section में हम ये सीखते हैं कि email program में मुख्तलिफ किसम की searches कैसे करते हैं इस वक्त आपके सामने Outlook open है इसमें हमें inbox के अंदर मौजूद messages की list नजर आ रही है फर्स करें हम इसमें उन messages को देखना चाहते हैं जिनके sender address, recipient address, subject या contents में हमारा मतलूबा लफ्स आया हो इसका तरीका ये है कि पहले हम content area में इस search box के अंदर click करते हैं इसके बाद यहां इस box में अपना keyword लिखते हैं जैसे ही हम keyword लिखना शुरू करते हैं content area में नीचे मुद्तलिका emails जाहिर होना शुरू हो जाती हैं और इन सब emails में हमारा keyword highlighted डजर आ रहा है इसी तरह हम search box से किसी भी keyword यानी sender के नाम से, sender के email से या subject name से भी अपनी मतलूबा email तलाश कर सकते हैं और अगर कोई mail न मिले तो results में आएगा no matches found इसी तरह किसी और folder जैसे sent items, drafts वगेरा में भी messages को तलाश किया जा सकता है closing outlook Microsoft Outlook 2010 को बंद करने के लिए आप title बार पर मौझूद इस cross के button को click कर सकते हैं और ये देखें, Microsoft Outlook की application बंद हो गई है summary इस lesson में हमने सीखा कि email एक ऐसा तरीका है जिससे हम internet पर कोई message, कोई picture या कोई information send कर सकते हैं new message कैसे create होता है message को कैसे read, delete और forward किया जाता है spell checker tool कैसे इस्तमाल किया जाता है और message को कैसे copy या cut किया जाता है